नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूं आपकी वही अंजलि। आ भी जाओ मेरी आंखों के रूबरू अब तुम, कितना ख्वाबों में तुझे और तलाशा जाए। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले आज जिनका बर्थडे है या एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारी गुड विशेस। तो चलिए अब शुरू करते हैं। लोग क्या कहेंगे आप ये सोचकर जीवन जीते हैं, भगवान क्या कहेंगे क्या कभी इसका विचार किया? दुनिया में इंसान को हर चीज मिल जाती है, सिर्फ अपनी गलती नहीं मिलती। दूसरों की गलती तो हर कोई निकालता है, लेकिन आपको अपनी गलतियों को सुधारने की कोशिश करनी होगी। अगर आप ऐसा करोगे तो भगवान भी आपसे खुश होंगे। यही जज्बा रहा तो मुश्किलों का हल भी निकलेगा। जमीन बंजर हुई तो क्या हुआ, वहीं से जल भी निकलेगा। ना हो मायूस ना घबरा अंधेरों से मेरे साथी, इन्हीं रातों के दामन से सुनहरा कल भी निकलेगा। रास्ते कभी खत्म नहीं होते, बस लोग हिम्मत हार जाते हैं। आपको भी हिम्मत नहीं हारनी है, आगे बढ़ते रहिए और अपने लक्ष्य को पाकर दिखाइए। तैरना सीखना है तो पानी में उतरना ही होगा, किनारे बैठकर कोई गोताखोर नहीं बनता।
तो चलिए अब जान लेते हैं आज के डेली राशिफल के बारे में।
सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए शुभ रंग रहने वाला है ऑरेंज यानी कि संतरी, और लकी नंबर रहेगा आज के दिन एक। आज आपके लिए सितारे कहते हैं कि अपने काम करने के तरीकों को समय के साथ थोड़ा बदलाइए, यानी कि आज जो है समय को देखते हुए खुद को अपडेट करना होगा, लेटेस्ट बनाना होगा। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपके लिए बहुत मुश्किल हो सकती है, इसलिए ये फैसला जल्दी से जल्दी कीजिएगा। परिस्थितियाँ प्रतिकूल भी हो सकती हैं आज के दिन, लेकिन आज जो है अपना संयम बनाकर रखिए। दिन के पहले भाग में कुछ परेशानी हो सकती है, लेकिन जो दिन का दूसरा भाग है यानी कि दोपहर के समय बहुत ही अच्छा बेटर रिजल्ट देखने को मिल सकता है। आज धन से रिलेटेड कोई बुरी खबर भी आपको मिल सकती है, किसी प्रकार का कोई नुकसान हो सकता है, पैसा डूब सकता है, तो सावधानी बरतिए और किसी को पैसा भी उधार मत दीजिएगा। हाँ, लेकिन अगर आप किसी प्रकार का दान करते हैं तो वो गुप्त रूप से कीजिए, इससे आपको थोड़ा बहुत फ़ायदा मिल सकता है। इस समय की गई मेहनत से आपको उचित रिजल्ट हासिल हो सकते हैं। कर्म प्रधान है, इसीलिए कर्म करते रहिए। अपनी ऊर्जा का भरपूर इस्तेमाल करना होगा आज के दिन। हर चीज़ को पॉसिबल कर सकते हैं आप, आप में वो हुनर है। अगर प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई योजना बना रहे हैं तो आज उसके फलीभूत होने का समय आ चुका है।
आप अपनी कई इंपॉर्टेंट चीज़ों जो है वो कहीं रखकर भूल सकते हैं, जैसे कि ज़रूरी दस्तावेज, डॉक्यूमेंट्स। इसलिए किसी भी प्रकार की लापरवाही आज के दिन तो मत ही बरतिएगा। दिल की बजाय दिमाग से फैसला लेना होगा। भविष्य की चिंता को छोड़कर प्रेजेंट टाइम को आपको फोकस करना होगा। आज का दिन मिला जुला भी साबित रहेगा। करियर या पर्सनल लाइफ में अगर कोई परेशानी बनी हुई है तो वो जल्दी ही हल हो सकती है। अपने मन में कोई नेगेटिव भाव मत आने दीजिएगा। काम में फोकस बनाकर रखना होगा। सरकारी जॉब वालों को थोड़ी तंगी हो सकती है। बिजनेस के लिए आज का दिन लाभकारी भी कहा जा सकता है। पूरा फायदा उठा लीजिए, परिस्थितियां आपको ही स्थिर बनानी है। भाग्य आपके पक्ष में हो सकता है अगर आप मेहनत करेंगे। पिछले कुछ समय से जिन कार्यों में जो रुकावटें आ रही थी उनके पूरा होने का समय आ चुका है। आपको मेहनत से बहुत अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं, स्पेशली स्टूडेंट्स को। कभी-कभी आपकी शंकालु वाली वृत्ति, यानी कि अगर आप शक करते हैं किसी पर तो परेशानी का कारण बन सकती है ये चीज़। इसीलिए किसी पर भी बिना सोचे समय शक मत कीजिएगा। अपने विचारों को नेगेटिव जो है मत होने दीजिएगा, पॉजिटिव रखिएगा। कोई पेमेंट भी आज आपको करनी पड़ सकती है कहीं पर, जिसकी वजह से जो है थोड़ी आर्थिक स्थिति कमज़ोर नज़र आ सकती है। इसका ज़रूर ख्याल रखिएगा। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं बिजनेस और करियर की। तो बिजनेस और करियर कहता है आज के दिन कि किसी अनजान व्यक्ति से अचानक ही घनिष्ठता होगी और कोई बड़ा सा ऑर्डर आपको मिल सकता है। इसलिए आपकी आर्थिक स्थिति कुछ हद तक सुधर भी सकती है। अपनी व्यवसायिक गतिविधियों पर बहुत ही ज़्यादा आपको फोकस करना पड़ेगा। नौकरी पेशा व्यक्तियों को अपनी फाइलें और दस्तावेज, डॉक्यूमेंट संभाल कर रखने होंगे। अपने आसपास के वातावरण की नेगेटिविटी के कारण निराश मत होइए। अपने प्रयास में कोई भी कमी मत आने दीजिएगा। आपको अपना हंड्रेड परसेंट देना होगा। व्यवसायिक गतिविधियों पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि कर्मचारियों में आपस में कोई फूट भी पड़ सकती है, जिसका असर आपके बिजनेस में देखने को मिलेगा। मीडिया या फ़ोन के ज़रिए कोई बड़ा ऑर्डर भी मिलने की उम्मीद नज़र आ रही है, जैसा कि मैंने अभी कहा था। आज आपके कार्यक्षेत्र में कुछ विशेष और उल्लेखनीय परिवर्तन भी हो सकता है और ये बदलाव की शुरुआत आपसे ही होगी। ट्रैवल टूरिज्म वाले लोगों के लिए संभल कर काम करने का आज दिन है। आज मुश्किल हो सकती है। मशीनरी से रिलेटेड समस्याएं भी आ सकती है और अगर कम सफलता हुई तो आपको दुख भी हो सकते हैं। इसलिए आपको जो है अपनी मशीनरी को सबसे पहले आपको ठीक या फिर देख लेना चाहिए कि क्या वो ठीक से काम कर रही है या नहीं कर रही। अगर आपने इस पर ध्यान नहीं दिया तो आज का दिन फिजूल में ही चला जाएगा। तो ये बात की हमने आज बिजनेस और करियर की, तो अब बात करते हैं और आगे बढ़ते हैं लव लाइफ की तरफ।
लव लाइफ में आज पति पत्नी में भावनात्मक और विश्वासपूर्ण रिश्ता बना रहेगा, जिससे कि घर परिवार में भी वातावरण जो है बहुत ही बढ़िया रहेगा। आज बच्चे थोड़ी बहुत जिद कर सकते हैं। बच्चों की मासूमियत को मत देखिएगा, बल्कि थोड़ा जो है आपको सख्ती से पेश आना होगा। रिश्तों में कुछ तनाव भी रहेगा। बातचीत करने समय जो है आपको सावधानी रखनी होगी। गुस्से में कुछ भी ना बोले, गुस्सा हर चीज़ का हल नहीं होता है। अपने आसपास के जो है वातावरण को देखते हुए आज इंपॉर्टेंट फैसला लेते हुए आपको सावधानी बरतनी होगी। ठीक समय का इंतजार करना होगा, तभी फैसला कोई लीजिएगा। घर के सभी सदस्य अपनी अपनी गतिविधियों में बिजी रहेंगे, अपने अपने काम में। आज लेडीज जो है कुछ ज़्यादा ही बिजी हो सकती हैं, लेकिन आपसी सामंजस्य बनाए रखने में आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट भूमिका भी निभानी होगी। आपस में जो है तालमेल आज के दिन बनाकर रखना पड़ेगा। तो ये थी लव लाइफ और अब बात कर लेते हैं आज के जो है स्वास्थ्य के बारे में। तो आज स्वास्थ्य आपका कहता है कि सेहत के लिए आपको कुछ प्रयास करना चाहिए, मेहनत करनी पड़ सकती है। बाकी लोगों का स्वास्थ्य ठीक रहेगा, बात लेकिन हाँ, वर्तमान के वातावरण को देखते हुए आपको थोड़ा बहुत अपने लिए बचाव ज़रूर करना चाहिए। ब्लड प्रेशर और थायराइड जिन व्यक्तियों को है उनको लापरवाही मत बरतने, बल्कि आपको अपनी जो डायबिटीज़ या फिर ब्लड प्रेशर की जो दवाइयाँ हैं वो टाइम पर लेनी होगी। थायराइड वाले भी अपनी दवाई लेना मत भूलिएगा। अपनी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाए रखने के लिए आपको मौसम के साथ आपको जो है कड़ी टक्कर लेनी पड़ेगी, क्योंकि बदलते मौसम के साथ आपको नज़ला जुकाम जैसी चीज़ें हो सकती हैं, परेशान कर सकती हैं। इसलिए गर्म पानी का सेवन ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए, आपको उचित रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए अंत में बात करते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आज आपके लिए विशेष उपाय ये कहता है कि आज आपको जो है घर से निकलते वक्त अपने माता पिता के पाँव छूकर निकलना चाहिए। और हाँ, अगर आप मस्तक पर अपनी जो है हल्दी चंदन का तिलक लगाते हैं तो बरकत दिन भर जो है बरकत बनी रहेगी। साथ ही साथ में आज मछलियों को दाना डालें, कबूतरों को दाना डालें और कुत्तों को रोटी ज़रूर खिलाइएगा, बहुत ही अच्छा फर्क पड़ेगा आपकी लाइफ में। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।